तो चलिए आज हम समस्थानिक एवं संभारिक के बारे में जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को like, share एंड कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी subscribe कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अब हम जान लेते हैं समस्थानिक क्या होते हैं। वे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक समान एवं परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं समस्थानिक कहलाते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जिन तत्वों के परमाणु क्रमांक समान होते हैं एवं जिन तत्वों के परमाणु भार भिन्न भिन्न अर्थात अलग अलग होते हैं उन्हें हम समस्थानिक कहते हैं। जैसे कार्बन के निम्न तीन समस्थानिक होते हैं। पहला है कार्बन बारह, तो इसमें कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है और परमाणु भार बारह है। अगला हो जाएगा कार्बन तेरह, तो कार्बन तेरह में परमाणु क्रमांक छः है और परमाणु भार तेरह है। अगला है कार्बन चौदह, तो इसमें परमाणु क्रमांक छः है और परमाणु भार चौदह है, तो इसमें परमाणु क्रमांक सेम टू सेम है और परमाणु भार भिन्न भिन्न है, तो यह समस्थानिक होंगे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम जान लेते हैं समभारिक क्या होता है। वे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न एवं परमाणु भार समान होते हैं समभारिक कहलाते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि वे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न और परमाणु भार एक समान होते हैं उनको हम समभारिक कहेंगे। जैसे आर्गन, तो यहाँ पर आर्गन का परमाणु क्रमांक अठारह है और परमाणु भार चालीस है। पोटेशियम, तो पोटेशियम में परमाणु क्रमांक उन्नीस होता है और परमाणु भार चालीस है। और कैल्शियम में परमाणु क्रमांक बीस है और परमाणु भार चालीस है। अतः इन तीनों में परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न अर्थात अलग अलग हैं और परमाणु भार एक समान है, तो हम कह सकते हैं कि ये तीनों समभारिक होंगे। Thank you.